Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो शुक्रवार का दिन है और सुबह के बज रहे हैं पाँच अट्ठारह। तो पाँच बजे मैं उठ गई थी, तो वही फ्रेश होना, हाथ मुंह धो लिया जो है, थोड़ा सा बाल वाल ठीक कर लिया, क्योंकि वीडियो स्टार्ट करना होता है ना तो थोड़ा सा अपने आप को जो है मतलब वही है ना कि सो के उठ के तुरंत हम वीडियो नहीं स्टार्ट कर सकते हैं। तो बस आ गई हूँ किचन में और सबसे पहला काम मेरा होता है सुबह उठते ही ना ये दूध निकालना, और फ्रिज को आजकल मैं सुबह बंद कर देती हूँ। जैसे अब तो मतलब पानी वगैरह फ्रिज का पी नहीं रहे हम लोग, और रात भर फ्रिज चलता ही है तो काफ़ी ठंडा रहता है, तो सुबह जो है ना दो तीन घंटे के लिए बंद कर देती हूँ। थोड़ा सा जो है बचत हो जाती है इससे जो है आ, सुबह के टाइम। और फिर शाम को जैसे सुबह बंद करती हूँ, एकदम अर्ली मॉर्निंग जैसे उठती हूँ तो बंद कर देती हूँ, फिर उसके बाद नौ दस कभी भूल गई तो ग्यारह भी बज गया, बारह बज गया चालू करने में। और फिर शाम को जो है सात बजे फिर बंद कर देती हूँ, और फिर जब सोने जाती हूँ तो चालू करती हूँ। इस तरह से कम से कम चार पाँच घंटे बंद रह रहा है, पाँच से छः घंटे। तो बस वही गर्म पानी पिया और झाड़ू लगा लिया था। ब्रश करने के बाद ऊपर आ गई हूँ टहलने। तो एक्सरसाइज भी करती हूँ, लेकिन वो ना बहुत थोड़ा सा आजकल एक्सरसाइज थोड़ा सा कम कर दिया है, और ऊपर आके ना पानी पीने के बाद टहल लेती हूँ, क्योंकि एक्सरसाइज का भी ना जैसे थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम हो रही थी, कुछ दिक्कत हो रही थी, उसमें ना बहुत ज़्यादा नियम होते हैं, प्राणायाम वगैरह में ना थोड़ा सा ध्यान रखना होता है, और फिर किसी दिन टाइम मिला किसी दिन नहीं मिला तो फिर और ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो जो ज़रूरी है उसको करती हूँ, तो अभी ना बाद में करूँगी। अब जैसे जैसे ठंड आ रहा है ना तो थोड़ा सा इसको मैं मतलब सोच रही हूँ कि धूप हल्का सा निकल जाए उसके बाद जो है किया करूँगी। तो बस टहल के आई, और भिंडी कल रात को मैंने धो के तो रख दी थी, लेकिन कट नहीं किया था, क्योंकि रात को जो है कुछ और काम निपटाने में लग गई, कपड़े वगैरह थे प्रेस किए, तो इसके पहले वाला ब्लॉग मैंने शेयर ही किया हुआ है। तो रात को मुझे ग्यारह बज गए, तो धो के तो रख दिया था, कट नहीं किया था कि जो है सुबह ही कर लूँगी। तो बस यहाँ पे भिंडी वगैरह कट करने के बाद चाय बनाई और अभी दाल रख दिया, और इधर एक तरफ जो है रख रही हूँ, बना रही हूँ वो आ, चना और आलू की सब्ज़ी। तो तन्मय को ना ये सब्ज़ी बहुत पसंद है और मुझे भी सही रहता है कि चलो अच्छा है जो है टिफ़िन ले जाने के लिए बहुत ज़्यादा मतलब हफ्ते में अगर दो दिन या तीन दिन भी दे दूँ ये सब्ज़ी तो दिक्कत नहीं होती है। और बहुत कुछ डालती भी नहीं हूँ, सिर्फ वही हल्दी, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, टमाटर डाल देती हूँ। दो तीन सीटी लग जाती है ना तो ये अभी जैसे पतला सा दिख रहा है, लेकिन जब दो तीन सीटी लग जाएगी ना और अच्छे से चला देंगे तो बिल्कुल ये अच्छा सब्जी गाढ़ा सा घुघरी सा बन जाता है, तो बढ़िया लगता है। इधर जो है भिंडी की सब्ज़ी डाल दे रही हूँ। तो सुबह ना एकदम मुझे खाना और नाश्ता दोनों जो है टिफ़िन और खाना दोपहर वाला बिल्कुल साथ में ही बनाना होता है, बिल्कुल भी फुर्सत नहीं मिलती है और चाय भी नहीं पी है। अब जैसे ना दिन थोड़ा सा ये होने लगा है ना, इनका नहाने का कब टाइम हो जाता है, जैसे तन्मय निकलता और ये तुरंत जो है चले जाते हैं नहाने के लिए, तो मुझे जैसे ना घबराहट सी होने लगती है कि मैं पहले ही सब कुछ तैयार करके रखूँ। तो मेन सब्जी दाल ये सब हो जाता है ना तो फिर टेंशन नहीं रहती है कि रोटी वगैरह तो चावल तो खाते नहीं है, रोटी तो मैं तुरंत के तुरंत बना दूँगी। तो सब्जी वगैरह डाल लेती हूँ, उसके बाद ही चाय पीती हूँ। तो वही भिंडी डालने के बाद फिर चाय मैंने एक कप पी, आटा वगैरह लगाने के बाद, और अभी पूड़ियाँ तल ले रही हूँ तन्मय के लिए। तो तन्मय को टिफ़िन दिया, थोड़ा सा वही चाय पीने में ना हल्का सा मतलब टाइम हो गया उसका जो है, तो जल्दी जल्दी उसको टिफ़िन दिया और फिर इनके जाने का टाइम हुआ तो वही रोटी बनाई, टिफ़िन दिया, इनका खाना दिया। तो सारा काम निपटाने के बाद पापा भी खा चुके हैं। उसके बाद किचन वगैरह क्लीन करती हूँ। सबको खाना देने के बाद ही करती हूँ, मतलब मेन पापा का रहता है कि उन, उनको खाना दे लूँ उसके बाद किचन वगैरह क्लीन करूँ, क्योंकि ना रोटी भी गरम करना फिर खाना वगैरह सब गरम करना होता है, या रोटी मतलब आटा रख देती हूँ रोटी बनाना होता है तो फिर साफ़ करके बनाओ तो फिर उससे गंदा हो जाता है। तो मैं सोचती हूँ कि बहुत ज़्यादा टाइम तो है नहीं, दस पाँच मिनट ही या बहुत होता है बीस मिनट, इतना ही लेट करते हैं। तो उतने देर में कुछ और थोड़े बहुत काम जो रहता है वो निपटा लेती हूँ, और फिर मेरा भी रहता है नाश्ता वगैरह कर लेती हूँ, चाय पी लेती हूँ, ये सब भी काम इनके जाने के बाद रहते हैं, तब तक जो है उनका खाने का टाइम हो जाता है। मेरा और तन्मय का रहता है तो हम लोग जो है दोपहर में खाते हैं, तो फिर जो है वो आता है स्कूल से तो उसी टाइम पे। तो बस किचन वगैरह क्लीन करने के बाद जो है लग गई हूँ घर की साफ़ सफाई में। तो आज जो है ना ये पर्दे सारे निकाल के धुलने हैं। सफाई तो अभी डीप क्लीनिंग वही है कि संडे को ही होगा जब ये रहेंगे, क्योंकि वही है ना मैं नीचे नीचे का कर दूँगी, लेकिन ऊपर का जो है फ़ैन एसी वगैरह ये सब जो है साफ़ करने हैं। और अभी मैं नीचे का सब कुछ साफ़ कर दूँ और फिर ऊपर का होगा वो सब ना, जैसे पटनी है दोनों रूम में जो है ना वो बना हुआ है पटनी, तो वो सब साफ़ होगा ना तो फिर से धूल धूल भर जाएगा। तो इसी वजह से मैं नहीं कर रही हूँ कि पहले ऊपर का हो जाए उसके बाद ही नीचे का करूँगी। तो पर्दे वगैरह धुल के ये सब रख दे रही हूँ ना कि फिर मतलब सफाई करने के बाद ये सब जो है सिर्फ टांगने रहेंगे। तो ले जाके मैंने भिगा दिया है।
हाथ से ही मैं धोती हूँ पर्दे, मशीन में नहीं डालती हूँ, भिगा देती हूँ और एक डेढ़ घंटे बाद जो है उसको धोती हूँ तो सही रहता है, अच्छे से साफ़ हो जाता है। मुझे मशीन में डाल के पर्दे धोने सही नहीं लगते हैं तो मैं हाथ से ही हमेशा ही धोती हूँ। तो बस उसके बाद यहाँ पे जो है आ गई हूँ इस अलमारी को थोड़ा सा ठीक करना था, मतलब इसमें भी पेपर वगैरह चेंज करने हैं। बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा गंदा नहीं है कि बहुत ज़्यादा सफाई करनी है, क्योंकि हमेशा रूटीन में जब सफाई होती रहती है ना तो कभी भी चाहे त्यौहार हो या कुछ भी हो ना तो बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी होती है। मतलब है कि त्यौहार के नाम पे सफाई तो करनी ही है, लेकिन वही रहता है कि मतलब डेली रूटीन में करते रहो तो बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है और समय भी कम लगता है। तो बस पेपर वगैरह ही चेंज करने थे, हमेशा ही करती रहती हूँ। और इसको जो है समेटना, अलमारी को ठीक करना, ये सब तो रूटीन का काम है। बाकी पेपर वगैरह थोड़े ज़्यादा दिन पे चेंज होते हैं। तो बस वही ऊपर झाड़ू लगा के झाड़ू से जो है झाड़ दिया कि जो भी थोड़े बहुत झाले वगैरह लग जाते हैं हल्के फुल्के तो वो साफ़ हो जाएंगे। उसके बाद नया पेपर लगा दिया है और अभी फिर कपड़े जो है अच्छे से रख दे रही हूँ। ऊपर का ही इनका थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, बाकी नीचे मेरा रखा हुआ है तो वो तो मैं हर तीसरे चौथे दिन जो है उसको ठीक करती रहती हूँ। जब भी जैसे अपने कपड़े मोड़ के ले आती हूँ, रखना होता है तो उसको जो है ना एक बार समेट देती हूँ, ठीक कर देती हूँ, मतलब हाथ लगा देती हूँ, ये रहता है। डेली रूटीन में ये आदतें रहती है ना तो फिर हम त्योहारों पे ऐसे मेहनत करने से, ज़्यादा मेहनत करने से बच जाते हैं। तो बस ऊपर का जो है सही कर दिया, उसके बाद बीच वाली भी दोनों अलमारियाँ सब ठीक करके नीचे का भी पेपर मतलब सारा बदल दिया है, चेंज करके हटा हटा के सब कुछ जो है आ, पेपर चेंज करके और फिर सारा कुछ रख दिया है। और अब भी जो है ये दरवाज़ा अंदर का पोंछ ले रही हूँ। तो बाहर का तो हमेशा ही पोंछा जाता है, अंदर वाला जो है बहुत कभी-कभी जैसे पोंछा जाता है। एक तो वाइट कलर का है भी तो थोड़ा सा मतलब दिखता है, अगर गंदा हो जाता है ना तो पता भी लगने लगता है। तो बस इसको भी जो है साफ़ कर ले रही हूँ, क्योंकि जब घर की रूम की डीप क्लीनिंग होगी ना तो ये सब अंदर वाली सफाई नहीं होगी, फिर जो है ऊपर ऊपर का सब कुछ होगा, ऊपर से दरवाजे वगैरह सब पोंछे जाएंगे, बाहर से मतलब अंदर का सब कुछ पहले से ही साफ़ कर दे रही हूँ ना कि अंदर का कोई भी मतलब कुछ भी ना रहे। उधर वाली अलमारी जिसमें मैंने साड़ी वगैरह रखी है उसको साफ़ कर दिया है, तो उसको नहीं साफ़ करना है, बस यही वाला था। तो अभी देखिए बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया है, सब कुछ अच्छे से मैंने रख दिया है। तो ऊपर जो है इनके कपड़े रखे जाते हैं और इस वाले पे भी इन्हीं के हैं जो है टी शर्ट वगैरह, लोअर और ये सॉक्स वगैरह हैं इधर का भी, और नीचे ये इनका ही कुछ पेपर वगैरह सब कुछ इनका ही रहता है। बस नीचे जो है एकदम सबसे नीचे वाले पे ना आ, मेरे कपड़े रहते हैं।
एक कमेंट भी आया था, एक या दो कमेंट पहले ही आए थे, जैसे अलमारी जब भी मैंने साफ़ किया है और ब्लॉग में डाला है कि अंदर से अपने अलमारी का टूर करवाइए। तो देखिए अंदर से कुछ भी ऐसा कुछ है नहीं, बिल्कुल सिंपल सा जैसे अलमारियाँ घर में बनी होती हैं पहले से, तो बस ऐसे ही है। बस मैंने ऊपर से जो है दरवाज़ा लगवा दिया है, बाकी सब कुछ सिंपल सा ही है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करवाया है। तो बहुत और बहुत पहले का ये घर जो है ना, बहुत पहले का बना हुआ है, मतलब तो इस वजह से लेटेस्ट कुछ डिज़ाइन वगैरह नहीं है, काफ़ी पहले का बना हुआ है। तो बस उस रूम में का साफ़ करने के बाद इसमें भी आ गई कि ये भी देख लेती हूँ। तो इसमें ना पेपर वगैरह चेंज नहीं किया क्योंकि अभी जल्दी में ही सब कुछ हुआ था। और दूसरी चीज़ कि ये बहुत कम यूज होता है, सिर्फ तन्मय के कपड़े रखे हुए हैं और बेडशीट वगैरह है। तन्मय के भी मतलब टी शर्ट और दो लोअर वगैरह ऐसे कुछ ही रखा हुआ है। तो उसका भी ना बहुत ज़्यादा वो मतलब ऐसा नहीं है कि कपड़े निकाला फेंका, इस तरह का उसका नहीं है जो है। बहुत ही ढंग से जो है अलमारी वगैरह में ना बहुत ही अच्छे से निकालना रखना उसका रहता है, तो बहुत ज़्यादा मैसी नहीं होता है। और ये कोट जो है उसका आया हुआ था ऑनलाइन, उसने मंगाया हुआ है, देखिए ब्लेज़र है। तो ये भी ना अभी कवर वगैरह में नहीं आया था, सिर्फ वही जो ऊपर से रहता है जिसमें ये पार्सल आता है वही पैकेट था, निकल गया था। तो इसको फिर मैंने बैग में भर के अभी तो रखा है उस वाले रूम में, फिर अलग से कवर वगैरह देख के उसमें जो है डाला जाएगा। तो अभी ना ठंड की भी थोड़ी थोड़ी जो है तैयारी हो रही है और ठंड में ना शादियाँ वगैरह भी पड़ी जाती है, पड़ी भी हैं, तो उन सब के लिए भी ना तैयारी धीरे धीरे चल रही है। मेरा जाना हो या ना हो, मतलब मैं तो बहुत ज़्यादा जो ज़रूरी होता उसी में जाती हूँ, बाकी इन लोगों को तो अक्सर करके गांव में भी कुछ पड़ा या रिलेटिव में भी तो जाना ही पड़ता है। तो बस उसके बाद अलमारी वगैरह सब कुछ सही करने के बाद बेड वगैरह ये सब मैंने पहले ही झाड़ लिया था, वही बीच में टाइम मिलता है ना तो वो सब काम निपटा लेती हूँ। फिर जो है झाड़ू लगाया और अब इसके बाद जो है पोछा लगा लूँगी। तो पूरा काम जो है ख़त्म कर लिया है। अलमारी का ही आज मेन था और पर्दे वगैरह हटाने थे कि ये सब काम निपटा लेती हूँ। अभी इसके बाद चलूँगी ना तो छत पे जो है जो गमले वगैरह कलर किए मैंने, पेंट किए हैं, उन सब में ना पौधे लगा दूँगी कि वो काम भी ना इसी टाइम पे। मौसम बहुत अच्छा हो रखा है, बिल्कुल भी धूप नहीं है। धूप रहती तो इस टाइम पे नहीं करती, शाम को करती, लेकिन अभी मौसम ख़राब हो गया है, मतलब धूप नहीं है तो अभी लगा दूँगी ना, क्योंकि शाम को पता नहीं हो सकता है बारिश वगैरह हो। तो बारिश वगैरह जब होने लगती है ना तो सारा कुछ जैसे मैसी मैसी सा हो जाता है, फिर कुछ करने का मन नहीं होता। तो इसी टाइम पे सारे काम हो जाएंगे तो सही है। पूजा वगैरह तन्मय ने सुबह नहा वहा के कर दिया है तो पूजा करने का कुछ ये नहीं था कि बस नहा के मुझे पूजा करना है। तो थोड़ा सा टाइम लेके अभी जो है ना दिवाली तक ऐसे ही चलेगा। सुबह का नहाना मैंने अभी छोड़ा हुआ है मतलब आ, कि पहले ये सब साफ़ सफाई करूँगी, थोड़ा सा लेट ही नहाऊँगी। ये सब काम दो तीन दिन चार दिन का काम है, उसके बाद तो फिर रूटीन में आ जाएगा। और लेकिन ना अब ऐसा हो रहा है ना कि ठंड, सुबह ठंड लग रही है, मतलब गर्म पानी करके नहाना पड़ेगा, ऐसे नहाने से ना ठंड लग रही है। तो बस कपड़े भी कुछ डाले हुए थे मैंने मशीन में, वो सब धुल गए हैं। पर्दे तो भिगाए हैं, उनको हाथ से धुलूँगी, और ये सब मशीन में डाले हुए थे। तो रोज़ के रोज़ बहुत ज़्यादा नहीं है, रोज़ के रोज़ धोती जा रही हूँ ना कि इकट्ठे ज़्यादा ना हो, नहीं तो फिर इसका भी काम बढ़ जाएगा। तो जो भी दो चार हैं डेली के डेली करते जाओ तो सही रहेगा। तो बस उसके बाद यहाँ पे देखिए हाँ, इन सब गमलों में पौधे लगा ले रही हूँ। जितने कलर किए मैंने, मेन मेरा था ना कि ये छोटे छोटे जो गमले हैं ना, ये मुझे बहुत ही सुंदर लगते हैं देखने में। तो ये खाली भी पड़े थे, तीन चार ऐसे ही खाली गमले पड़े थे। तो बस दिमाग में मेरे था कि इन सब में जो है ना इंडोर प्लांट्स लगा के रख दूँगी। तो कुछ भी मैंने जो है ख़रीदा नहीं है, नर्सरी से ख़रीद वगैरह के नहीं ले आई हूँ। दो तीन कटिंग लगाई हुई थी बारिश में, वो है, और घर पे ही जो लगे थे उन्हीं सबको इधर उधर किया है। ख़रीदने वाला काम बाद में अगर एक दो गमले और इसी साइज के मिल जाएंगे ना, होंगे ही, तो उसको कलर करूँगी तो कुछ और उसमें लगा दूँगी ख़रीद के। देखती हूँ जो है, अभी तो फ़िलहाल टाइम नहीं है उतना, तो इतना तो हो गया है, बाकी जैसे समय मिलेगा तो होगा, या फिर दिवाली के बाद होगा, क्योंकि अभी बहुत सारे काम पड़े हुए हैं। तो टाइम देखिए सवा एक हो गए हैं। तो पौधे लगाने के बाद मैंने पर्दे भी धो दिए थे, बस पानी निकलने के लिए रखा हुआ था कि पानी निकल जाए तो फैला दूँगी। तो बस यहाँ पे डाल दे रही हूँ, छत पे नहीं ले जा रही हूँ क्योंकि धूप तो निकला नहीं है, तो छत पे ले जाने का कोई मतलब नहीं है। तो सुबह से ना एक लगातार सारे काम मैंने निपटाए हैं, तो अभी ऐसा ही रूटीन चलेगा कि एक सुबह से लगे रहो कब शाम हो जाएगी, वही नहाना धोना, फिर तन्मय आ जाएगा, उसको खाना दूंगी, अपने खाऊंगी, तब तक ना फिर शाम का टाइम, वही पापा के ना चाय नाश्ता का टाइम हो जाएगा। तो ऐसे ही टाइम बीत रहा है। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।